Hello everyone, welcome to my channel exam Dekho. आज हम बात करेंगे rpsc EO RO exam को लेकर। जैसा कि आप सभी स्टूडेंट वेट कर रहे हैं rpsc EO RO में आखिर क्या होने वाला है, क्या ये एग्ज़ाम कैंसिल होगी या दोबारा से एग्ज़ाम ली जाएगी, या फिर इसका रिजल्ट जारी करके इसकी ज्वाइनिंग दे दी जाएगी, या फिर कुछ सबूत मिले हैं जो इसको रोक सकते हैं। सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे कि जो rpsc EO RO थी उसमें आखिर हुआ क्या। और इसके बाद आप काफ़ी दिनों से जो वेट कर रहे थे, अब इसके बाद इंतज़ार आपका बिल्कुल समाप्त हो गया है, ख़त्म हो गया है, क्योंकि इस rpsc EO RO में जो भी कुछ हुआ है इस वीडियो में आपको मालूम हो जाएगा विद सबूत के साथ। और एक नोटिस जारी हुआ है उसको मैं बताऊंगा, उसको पूरा पढ़ना, उसमें आपको साफ-साफ पता चल जाएगा क्या चल रहा है इसके अंदर, समझ जाओगे आप आराम से। इन्होंने नोटिस जारी किया है लेकिन उसमें भी पता चल गया। तो आइए जानते हैं और क्या है उसमें। तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना, ताकि आप जैसे स्टूडेंट जो भी EO RO के एग्ज़ाम को लेकर परेशान हो रहे हैं उनको ये वीडियो मिल जाए। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। आइए बढ़ते हैं नोटिस की तरफ। तो जैसा कि मैं आपको बोल रहा हूँ, आरपीएससी की तरफ से देखो EO RO exam ली गई थी, जिसकी 14 मई को एग्ज़ाम ली गई थी और उसके बाद इसमें रिजल्ट जारी किया। और सभी जितने भी थे जो भी इनसे जुड़े हुए थे वो चाहते थे इससे जल्दी से जल्दी इसका रिजल्ट जारी कर, इसका परिणाम जारी कर फाइनल ज्वाइनिंग दे दी जाए। क्यों? क्योंकि इसमें कुछ लोचा था। लोचा समझ सकते हो, इतने तभी तो ये रुकी हुई है इतने साल से। अब बात करते हैं नोटिस क्या है। तो देखिए ये जो नोटिस है 8 अगस्त का अखबार के अंदर आया है, दैनिक भास्कर के अंदर। 8 अगस्त 2024 दैनिक भास्कर की न्यूज़पेपर में ये न्यूज़ कटिंग आई है, जिसमें EO RO, इस नोटिस को पूरा पढ़ना और देखना, इसी में आपको पता चल जाएगा कि लिखा भी क्या है और इसमें साफ इंडिकेट हो रहा है क्या होने वाला है और क्या नहीं। तो EO RO अगस्त में जारी हो सकता है परिणाम, फाइनल रिजल्ट हो सकता है, फाइनल रिजल्ट जारी। इसके बाद लिखा है, देखिए पूरा पढ़िए। जयपुर आरपीएससी की ओर से 14 मई 2023 का कराई गई EO RO भर्ती परीक्षा 2023 में आयोग की को एसीबी क्लीन चिट मिलने के बाद अब फाइनल रिजल्ट की तैयारी में लगी है। तो ये एसीबी को ये क्यों दी गई थी जब इसका कुछ मतलब ही नहीं था? तो इससे बढ़िया तो डायरेक्ट ही रिजल्ट जारी कर देते। काय का एसीबी, काय का आयोग, काय का क्लीन चिट, काय का छानबीन, सब समझ सकते हो क्या है। इसको तो डायरेक्ट ही रिजल्ट जारी कर देते। आरपीएससी ने एग्ज़ाम लिया, दूसरे दिन रिजल्ट जारी किया, तीसरे दिन ज्वाइनिंग दे देनी चाहिए थी। क्यों वेट कराया, क्यों टाइम, क्यों इसके साथ खेल रहे हो, क्यों युवाओं के साथ, यूथ के साथ खेलना एक जुर्म है। मानसिक पीड़ा भी एक आर्टिकल के अंदर आता है जिसके आप विरुद्ध केस कर सकते हो। आप अगर मानसिक रूप से परेशान हैं तो वो भी एक सज़ा है, वो भी एक जुर्म है। बाकी बात करते हैं आगे।
आयोग सूत्रों के मुताबिक अगस्त में ही फाइनल रिजल्ट जारी किया जा सकता है। आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष के सी मीणा का कहना है कि इन मामले में स्टूडेंट की के देखने के बाद ही चौदह मई दो हज़ार तेईस को आरपीएससी ने यह परीक्षा करवाई थी। अनियमितता सामने आने और अधिशासी अधिकारी ईओ, केवल ईओ के बारे में बोल रहे हैं, आरओ भी थी इसके साथ, लेकिन इनको भी पता है कि ईओ के साथ ही घपला कुछ था। परीक्षा के पास कराने के नाम पर ही राशि वसूलने के मामले में एसीबी की कार्रवाई होने से परीक्षा विवादों में आ गई थी। आयोग सदस्यों का शामिल होने के कारण आरपीएससी इस पर आरोप लगे थे, लेकिन एसीबी ने क्लीन चिट दे दी, जो कि आप समझ समझ सकते हो कैसी क्लीन चिट है। एसीबी डीजी रवि प्रकाश मेहरडा ने कहा कि EO RO RO का नाम ही नहीं है। ईओ भर्ती परीक्षा मामले की जांच में आरपीएससी की किसी तरह की भूमिका नहीं पाई गई है। आरपीएससी अब इस परीक्षा का परिणाम जारी कर सकता है। तो अगस्त में ही आपका रिजल्ट आ जाएगा और राखी के आसपास ही आएगा, मुझे पता है। कुछ ना करें करें ना करें, लेकिन ये ऐसे टाइम पे रिजल्ट देंगे ताकि खुशी का माहौल बढ़ जाए। लेकिन ये नहीं पता स्टूडेंट को खुशी का माहौल नहीं क्या मिलने वाला है। और ऐसे टाइम पे इसको ऐसे कह सकते हैं घाव पे नमक छिड़कने जैसा है। और अब इसमें कुछ भी नहीं होने वाला, जो कि मैंने आपको बहुत पहले बोल दिया था, सब मोह माया है, कुछ भी नहीं है। अब आपको ये बताना है, जो सरकार पहले कह रही थी कि इसको कैंसिल करना चाहिए थी, आज वही सरकार इसको रिजल्ट जारी करने के लिए कुछ भी नहीं कर रही है और आराम से रिजल्ट जारी करवाना ही है। बाकी आप युवा हैं, यूथ हैं, अगले आने वाले टाइम में अपना टाइम है, बता देना सब कुछ जो अपने हाथ में है। बाकी देखते हैं कुछ आता है तो, बाकी कुछ नहीं आने वाला, आराम से दूसरी तैयारी कीजिए, कुछ भी नहीं है, ये सब फर्जीवाड़ा है, कुछ भी नहीं। Thank you so much video देखने के लिए धन्यवाद। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। बाकी आप आने वाले समय में अपना पावर को बताइए और बदल दीजिए सब कुछ। Thank you so much video देखने के लिए धन्यवाद।